जय हिंद। बजाज हाउसिंग फाइनेंस ने बम्पर प्रॉफिट्स वगैरह दिया। बम्पर प्रॉफिट्स पता है तब मिल पाए लोगों को जब उन्होंने मेरी बात मानी थी और मैंने बोला था कि भाई एक एक शेयर बजाज फाइनेंस या फिनसर्व का लेके चुपचाप बैठ जाओ। बजाज फाइनेंस ने यानी I should say Bajaj housing finance ने अपना DRHP file करा 30 अगस्त को, जहां पर मैंने पहले ही प्रोबेबली सबसे पहले यूट्यूब पर 2-3 महीने पहले ही बोल दिया कि भाई इसका ipo आने वाला है, लेकर बैठ जाओ। फिर रिमाइंडर्स वगैरह भी डाले ट्विटर टेलीग्राम में, जिस जिसने बात मानी उसने एक एक शेयर लेकर गए और उनको शेयर होल्डर कोटा में ipo के allotment वगैरह भी मिल पाई है। अब इसी तरीके से 16 ऐसी कंपनीज बताने वाला हूं या 16 ऐसे नए IPOs आने वाले हैं जिनमें शेयर होल्डर कोटा होने की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है। तो कौन सी है वो 16 कंपनीज, मुझे कितने शेयर्स बाय करने पड़ेंगे, उससे ये काम कैसे करता है, ये सब आज डिटेल में बताने वाला हूं। जो लोग फर्स्ट टाइम ipo में लगा रहे हैं या जैसे कई बार क्या होता है आप एक एप्लीकेशन लगाते हो वो रिजेक्ट हो जाती है, जब शेयर होल्डर कोटा आता है तब आपको एक ही पैन कार्ड से एक ही ipo में दो एप्लीकेशन लगाने के चांस मिलते हैं। एक आपने रिटेल में लगा दिया या HNI या जिस कैटेगरी में भी चाहते हो, और एक आपने शेयर होल्डर कोटा में लगा दिया। तो सोचो एक से बढ़कर दो चांसेस है, मेरे नाम की दो पर्ची जा रही है, हो सकता है एक मिस हो जाए, दूसरी वाली पिकअप कर लूं, तो प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी बढ़ गई। तो आज ऐसे ही 16 न्यू IPOs जो आने वाले हैं प्रोबेबली 2025 और 2024 और 2025 में, कौन सी है वो 16 कंपनीज, कैसे कैसे काम करते हैं, इनके पेरेंट कंपनीज कौन सी हैं, वो सब आज की डिटेल्ड वीडियो में मैं बताने वाला हूं। Without wasting time deep dive करते हैं, पूरी वीडियो देखना, कितने कितने शेयर होल्ड करने हैं, कब तक होल्ड करने हैं, कब बेच सकता हूं, सब डिटेल में बताऊंगा। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, जैसे जो मैं बजाज की बात कर रहा था राइट, कि बजाज में पहले ही मैंने ये चीज बता दी कि यार ipo आने वाला है और कुछ मत करो, चुपचाप लेकर बैठ जाओ। ये देखिए 3 महीने पहले Bajaj housing finance a golden opportunity, यहां पर मैंने डिटेल में बताया था कि लेकर बैठ जाओ, कोई टेंशन नहीं है। फिर उसके बाद यहां पर भी बताया था मैंने, जैसे ये देखिए, ये कब की डेट है, ये डेट है 20 अगस्त की। 20 अगस्त को भी मैंने यही बताया था, Bajaj housing finance will be in September to get shareholder quota by one share and ठीक है, will work with any better buy to work hold on IPO come should buy 1 और 2। यहां पर कितने बाय करूं, 2 बाय करूं, 4 बाय करूं, मैंने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता, एक बाय कर लो जिस जिस अकाउंट से ipo लगाना है। यह चीज पहले ही मैंने मेंशन करी। फिर उसके बाद अब ये आ गया ipo, तो यहां पर इन्होंने DRHP file कर दिया 30 अगस्त को, जैसे ही ipo आया हम लोगों ने डाल दिया।
कहने का मतलब यह है, जिस दिन कंपनी DRHP के बाद RHP file करती है, मतलब कंपनी कह रही है मैं 30 तारीख को फाइल कर दिया, तो आपके पास 30 तारीख को आप बाय नहीं कर सकते। जिस दिन फाइल हो गया उससे एक दिन पहले तक ही बाय करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आ रहा है इसका बेनिफिट क्या है, बेनिफिट क्या है वो दिखाता हूं। जब मैंने डाला कि भाई मुझे पांच अकाउंट में 6 अकाउंट में मिला है, तो यहां पर देखना क्या लिखा हुआ है, कैटेगरी क्या है, shareholders quota. उसके बाद नेक्स्ट वाली देखिए, अगेन shareholders quota. अगली वाली देखिए, अगेन shareholders quota, और एक वादा रिटेल वगैरह में भी मेरे को मिल गया यहां पर। इसका बेनिफिट क्या हुआ, जब हमने दो दो तीन तीन एप्लीकेशन डाली ना, एक रिटेल में डाल दी, एक शेयर होल्डर में, रिटेल में शेयर होल्डर में, HNI में शेयर होल्डर में, तो बेनिफिट क्या हुआ, एक आधी एप्लीकेशन यहां पर मिल गई और भाई साहब 120% गेन्स वगैरह लेकर गया। अब सवाल आपका वही वापस कि ऐसी कौन सी कंपनीज हैं, उनकी लिस्ट में अभी आपके साथ शेयर करने वाला हूं, उनका नाम पढ़ेंगे, parent company कौन सी है वो भी देखने वाला हूं। विदाउट वेस्टिंग टाइम मेरे साथ चलते हैं पूरी लिस्ट पर। ये है वो पूरी लिस्ट। एक काम करते हैं, मैं पूरा upcoming ipo, ये parent company है, ये वो कंपनी है जिस जिसके ipo आने वाले हैं, लिस्ट और नीचे तक है, जूम इन करेंगे, parent company कौन सी है वो समझते हैं जरा। चलिए शुरू करते हैं। एक काम करता हूं, इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूं तो आपकी और थोड़ा सा आपको बेटर दिखाई दे, यहां पर छुप ना जाए। नंबर 1 एथर। एथर जो है वो ईवी व्हीकल्स वगैरह में है और उसका parent company कौन है, हीरो मोटोकॉर्प। हीरो मोटोकॉर्प ने अपने आप में ही अच्छे खासे रिटर्न्स वगैरह भी बनाकर दिए हैं, राइट। हीरो मोटोकॉर्प और बजाज का ईवी में एक मुकाबला चल रहा है, टू व्हीकल्स में मुकाबला चल रहा है। तो पहली कंपनी हो गई एथर। अब इसके लिए मैं क्या करूंगा, सिर्फ एक शेयर, वन शेयर बाय करूंगा हीरो मोटोकॉर्प का। नंबर 1, क्या क्या लोगों को प्रॉब्लम आती है जरा वो समझते हैं। नंबर 1, फ्यूचर्स या ऑप्शंस ले सकते हैं? नहीं, फ्यूचर्स और ऑप्शंस की एक्सपायरी डेट होती है, प्लस वो माने जाते हैं I should say speculative में, हेजिंग के लिए। तो मुझे बाय करना है इक्विटी शेयर, पहली चीज। क्या मैं दो शेयर बाय करूं तो दो I should say lot लगा सकता हूं, मल्टीपल लॉट लगा सकता हूं। आप एक शेयर भी बाय करते हो तो भी आप 2 3 4 5 लॉट लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मल्टीपल में पैसा डालने का कोई फायदा नहीं है, एक शेयर बाय कर लो। दूसरा हीरो फिनकॉर्प। हीरो फिनकॉर्प जो है तो यहां पर ये फाइनेंस वगैरह देती है हीरो की, तो यहां पर भी इसकी कंपनी कौन सी है, हीरो मोटोकॉर्प। अब क्वेश्चन क्या आया होगा, क्या इसके लिए एक शेयर बाय करूं फिर दोबारा इसके लिए शेयर बाय करूं? कोई फायदा नहीं है। दोनों का जॉइंट भी एक बाय करोगे तो भी काम बनेगा। एक शेयर हीरो मोटोकॉर्प का डीमैट में बाय करो और भूल जाओ, सोने चले जाओ, कोई लोड नहीं है। आगे बढ़ते हैं, Number 3, NTPC। NTPC green energy का ipo आने वाला है। उसकी parent company कौन हो गई? उसकी parent company हो गई एनटीपीसी। एनटीपीसी ने भी अच्छी खासा मूव दिया ही दिया है। अब उसकी सब्सिडरी कंपनी का ipo आने वाला है, एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी। चलिए नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। HDB financials. HDB financials जो है वो HDFC bank का ही एक पार्ट है। पहले हम लोगों ने देखा HDFC bank अलग अलग थे, उन दोनों को मर्ज कर दिया। फिर HDFC AMC का भी ipo आया। अब उसी तरीके से ये लेकर आ रहे हैं HDB financials का। तो मैं यहां पर एक शेयर अगर आपके पास नहीं है तो आप ऐड कर सकते हो HDFC bank का। अगर ऑलरेडी है उसको होल्ड करो, नया ऐड करके कोई डिफरेंस नहीं बनने वाला, पुराना वाला काम करेगा। कब तक? जब तक ipo नहीं आ जाता। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, SBI AMC। SBI AMC यानी इनकी म्यूचुअल फंड वाली, जैसे SBI insurance already list हो गया, SBI cards list हो गया। तो इसके लिए मुझे क्या बाय करना पड़ेगा? इसके लिए मुझे SBI state bank of India, जिसने ऑलरेडी एक साल में अच्छी खासी रैली दी है, वो होल्ड करना पड़ेगा। नेक्स्ट नंबर 6 पर है हमारे पास IOCL green solar. अब पता है हो क्या रहा है, जैसे जैसे रिन्यूएबल एनर्जी, बोरोसिल और बाकी कंपनीज ने अच्छा खासा मूव दिया ही दिया है, अडानी ग्रीन ले लो, वारी ले लो, तो ये बाकी भी ग्रीन सोलर वाले आ रहे हैं। पहला हम लोगों ने एनटीपीसी देखा, फिर उसके बाद ये आ गया IOCL। इसके लिए मैं बाय करूंगा IOCL company का शेयर, ताकि मुझे यहां पर शेयर होल्डर कोटा में मिल जाए। Next one, 7th, NLC India green energy, एक और ग्रीन एनर्जी रिन्यूअल का आ गया। इसके लिए आपके पास parent company है NLC India. Next part पर आते हैं, NLC India के बाद आएगा NHPC renewal. तो इसकी कंपनी कौन सी है? NHPC। हो सकता है ये NHPC renewal का पहले लेकर आए या NHPC green power का लेकर आए, आपको कुछ नहीं करना, दोनों के लिए एक शेयर बाय कर लो, सिर्फ एक शेयर NHPC का बाय करके बिंदास बैठ जाओ। अगर शेयर होल्डर कोटा में नाम आता है, होता क्या है, कई कंपनीज है जो शेयर होल्डर कोटा लाती हैं, कई कंपनीज है शेयर होल्डर कोटा नहीं लेकर आती। लेकर आती है तो allotment का बेनिफिट मिल जाएगा, I should say multiple application का बेनिफिट मिल जाएगा। नहीं भी लेकर आती तो कोई मेजर नुकसान नहीं है, 100-150 रुपए के आसपास चल रहा है, कोई मेजर लॉस नहीं होगा। ये नहीं है कि आज बाय करूंगा एक शेयर 100 रुपए का, कल जीरो हो जाएगा, 2-4 रुपए ऊपर मूव नीचे आ जाएगा। दोनों के लिए एक ही शेयर काफी है, NHPC renewal और NHPC green power energy का। इतने सारे back to back green power energy के आ रहे हैं, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट खुद इसको प्रमोट कर रही है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, SJVN green power. इसके लिए मैं बाय करूंगा SJVN का। SJVN ने ऑलरेडी लास्ट 2-3 साल में एक मैसिव रिटर्न्स तो दिए ही दिए हैं। अब बारी है यहां पर शेयर होल्डर कोटा की, SJVN green power की। Next ONGC।
ONGC as the name suggest, इसके लिए मैं बाय करूंगा ONGC का शेयर। अब आते हैं नेक्स्ट 12th one पे, that is Belstar micro finance, जिसकी parent company है मुथूट माइक्रो फाइनेंस। अब अगर मुझे ये कंफर्म करना है कि बेलस्टार माइक्रो फाइनेंस की parent company कौन सी है, मैं जाऊंगा गूगल पे, इसका नाम टाइप कर दूंगा, देखते हैं कैसे। तो जैसे कि मैं यहां पर देख सकता हूं, यहां पर क्या नाम सामने आ रहा है, मैंने यहां पे लिखा Belstar micro finance parent company, तो ये मुझे क्या बता रहा है, Muthoot finance limited is the parent company of Belstar micro finance. कितना 57% वगैरह यहां पर होल्ड करते हैं, एनबीएफसी कंपनी है। ये आराम से गूगल मुझे खुद क्लैरिफाई करके बता रहा है। या फिर जैसा दूसरा ये देख सकते हो, मैंने अभी जैसे हम लोग नेक्स्ट पर आएंगे भरत कुकिंग गोल, तो मुझे चाहिए भरत कुकिंग गोल का क्या भाई क्या सीन है आपका, तो ये क्या बोलते हैं, Bharat cooking coal limited is a subsidiary company of Coal India, Coal India की है। तो मुझे पता है कि अगर मुझे भरत कुकिंग कोल का चाहिए तो मुझे क्या चाहिए यहां पर कुछ नहीं, मुझे कोल इंडिया का शेयर बाय करना है। चलिए वापस चलते हैं अपनी लिस्ट की तरफ। हम लोगों ने बेल स्टार भी देख लिया। बेल स्टार के बाद बारी आती है कैनरा रोबेको की। रोबेको के लिए मुझे क्या चाहिए, as the name suggest Canara bank का एक शेयर बाय करूंगा। अगेन फ्यूचर नहीं चलेगा, ऑप्शन नहीं चलेगा, 2 3 5 कितने बाय करो, एप्लीकेशन एक ही जाएगी, उसमें आप 2 4 5 लॉट जितने भी लगा सकते हो। Next central mine planning and design, इसके लिए कोल इंडिया जाएगा। भरत कोकिंग कोल, इसके लिए क्या जाएगा, कोल इंडिया। अब ये दोनों के लिए भी अगेन आप एक शेयर बाय कर सकते हो, जैसा अभी हम लोगों ने एनएचपीसी के टाइम देखा, फिर उसके बाद हम लोगों ने यहां पर देखा हीरो फिनकॉर्प वगैरह के लिए, तो वो एक शेयर आपका दोनों के लिए काम करेगा। अब जैसे कि ये हो गया इंडिया फर्स्ट लाइफ इंश्योरेंस, इसके लिए बैंक ऑफ बड़ौदा, तो बैंक ऑफ बड़ौदा है या नहीं है कंफर्म करते हैं, गूगल के पास चलते हैं वापस। जब यहां पर गूगल के पास गए, यहां पे लिखा India first life insurance parent company, तो गूगल मुझे क्या बता रहा है, Bank of Baroda is the parent company of India first life insurance, कितना 65% होल्ड करके चल रहा है। तो मैंने यहां पर क्या करा, मैंने यहां पर चुपचाप बैंक ऑफ बड़ौदा का एक शेयर वापस से बाय कर लिया। अब ये वो सारी कंपनीज हैं, कट शॉर्ट में देखो कि भाई कितनी कंपनीज हैं, तो एक काम करते हैं लिस्ट देख लेते हैं जरा। तो यहां पर हो गया हीरो फिनकॉर्प 1, NTPC 2, HDFC bank 3, state 4, IOCL 5, NLC 6, NHPC common 7, 8, ONGC 9, Muthoot 10, Canara 11, coal India 12 और ये हो गया 13। तो ये 13 कंपनीज के 16 IPOs आने वाले हैं, जिनमें ये 3, 1, 2 और ये 3 हीरो, फिर उसके बाद मेरे पास हो गया एनएचपीसी और कोल इंडिया, ये तीनों कॉमन है। इन सबका एक एक शेयर बाय करके बिंदास बैठ जाओ जब तक ipo नहीं आ रहा। शेयर होल्डर कोटा के बेनिफिट मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिए, जहां पर मुझे सिर्फ एक एप्लीकेशन मिली रिटेल में, बाकी सब शेयर होल्डर कोटा में गई, जैसा मुझे टाटा टेक के टाइम पर भी हुआ था। और भी किसी कंपनी का पेरेंट ipo आएगा, मैं डेफिनेटली फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन दूंगा, सबसे पहले आपको इन्फॉर्म करूंगा। ये वीडियो अगर आपको यूजफुल लगा हो, एक होमवर्क देके जा रहा हूं, अगर वीडियो यूजफुल लगा हो तो डेफिनेटली डिफरेंट व्हाट्सएप ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। Thank you for watching the video, lots of love.